तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 2024 में आने वाली नई Honda SP 125 के बारे में, क्योंकि भाई मौजूदा Honda SP 125 India में काफ़ी घटिया परफॉर्म कर रही है और भाई जो होंडा की sp 125 है इंडिया में, इसकी भाई सेल फिगर लगातार गिरती चली जा रही है। और भाई अगर ऐसा रहा ना भाई कंपनी को होंडा की जो sp है इसे डिसकंटिन्यू करना पड़ जाएगा, क्योंकि इंडिया में 125 cc में काफ़ी बेटर बाइकें अवेलेबल हो चुकी हैं, जैसे कि राइडर 125, एक्सट्रीम 125, पल्सर NS 125। साथ ही भाई बजाज कंपनी अपनी एक और 125 cc की बाइक को लॉन्च करेगा भाई, जो कि आपको N 125 भी इंडिया में जल्द ही देखने को मिल जाएगी। तो ऐसे में जो है भाई होंडा की sp का तो भाई डिसकंटिन्यू होना बन जाता है, लेकिन आप लोग भाई टेंशन मत लो, होंडा कंपनी जो है Honda SP में काफ़ी बड़े बड़े अपडेट्स करेगी, जिससे कि यार इस गाड़ी की सेल फिगर में काफ़ी अच्छा सुधार आ जाएगा। और भाई जो होंडा की sp 125 है ना, ये आपको अभी मिल जाती है इंडिया में छियासी हज़ार रुपये से लेकर नब्बे हज़ार रुपये के बीच में एक्स शोरूम। और भाई ये प्राइस 125 cc वाले वेरिएंट का है, लेकिन भाई इसका जो प्राइस है भाई जो नया वेरिएंट आएगा तब जो है प्राइस लगभग गाड़ी का आठ से नौ हज़ार रुपये ईजिली बढ़ जाएगा और गाड़ी में काफ़ी अच्छे फीचर्स और काफ़ी नए चेंजेस मिल जाएंगे। तो चलिए बात करते हैं कि आपको आने वाली Honda SP 125 में क्या क्या चेंजेस वगैरह देखने को मिल जाएंगे। तो गाड़ी का भाई जो इंजन है कंपनी वो रीट्यून करेगी भाई। इंजन आपको 125 cc का Single Cylinder Air Cooled देखने को मिल जाएगा भाई। ये तो भाई Air Cooled के साथ ही आएगा, लेकिन इसका भाई जो rpm वगैरह है वो इंक्रीज हो जाएगा, जिससे कि भाई गाड़ी जो है मैक्स पावर आपको देगी लगभग 12 HP का और भाई टॉर्क आपको देगी 11 NM का। इसका भाई जो इंजन है भाई उसकी जो फिन्स वगैरह है वो बड़ी हो जाएंगी, जिससे कि इंजन हीट भी नहीं होगा। बाकी जो है इंजन आपको मिलेगा single cylinder 5 speed gear के साथ भाई। माइलेज जो है ये गाड़ी आपको ईजिली दे देगी 60 के आसपास का। स्पीड आपको भाई ज़्यादा मिल जाएगी अभी के मुकाबले भाई, स्पीड आपको 110 के आसपास तक का होंडा की sp प्रोवाइड करा देगी। अब बात करते हैं भाई कि गाड़ी में आपको फीचर्स में क्या क्या अपडेट्स मिलेगा भाई। जो होंडा की sp है इसमें आपको भाई जो कंसोल मिलता है वो डिजिटल मिल जाता है, लेकिन अब उससे काम नहीं चलेगा भाई। इसमें आपको न्यू मीटर कंसोल देखने को मिल जाएगा, जो कि आपको काफ़ी कलरफुल डिस्प्ले थीम के साथ देखने को मिलेगा। साथ ही होंडा भाई कंपनी जो है इस गाड़ी में आपको प्रोवाइड करा देगी मोबाइल फ़ोन की कनेक्टिविटी, मोबाइल चार्जर भाई आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी जो है कंसोल में आपको मैसेज कॉल वगैरह इंडिकेट कर देगा। साथ ही इसका भाई जो सेटअप है लाइटिंग का उसमें भी आपको मिलेंगे अपडेट्स भाई, जैसे कि गाड़ी में आपको मिल जाएगा न्यू डिज़ाइन एलईडी हेडलाइट। साथ ही भाई इसमें आपको जो है अब मिल जाएगा एलईडी का डीआरएल, जो कि भाई अभी तक मिसिंग था। वहीं आपको जो राइडर है उसमें आपको मिल जाते हैं डीआरएल्स, एनएस भाई आपको मिल जाते हैं डीआरएल्स, तो ये मिसिंग में चल रही थी, तो इसमें भी अब आपको मिल जाएंगे डीआरएल्स। बाकी जो भाई आपको अब मिल जाएगी एलईडी की टेल लाइट और एलईडी के टर्न इंडिकेटर, जो कि आपको हज़ार की स्विच के साथ देखने को मिलेंगे।
और भाई जो होंडा की sp है, इस गाड़ी में आपको engine kill switch on off, kick start, self start, ये सब कुछ आपको भाई अभी भी देखने को मिल जाता है और वही मिलेगा। बाकी जो है भाई गाड़ी के जो डायमेंशन है, जो वेट है भाई, इनमें आपको बहुत बड़े फ़र्क देखने को मिल जाएंगे भाई। आगे आपको मिल जाएगा सस्पेंशन टेलीस्कोपिक का, पीछे जो है अब आपको मिलने वाला है मोनोशॉक एब्जॉर्बर भाई, पीछे अब आपको ट्विन शॉक नहीं मिलेगा, ताकि जो है ये गाड़ी ईजिली इन सभी भाई बाइकों को बीट कर सके। बाकी जो है आगे आपको टायर मिलेगा 90 सेक्शन का, जो कि वाइड हो जाएगा। पीछे भाई आपको टायर मिलेगा लगभग 110 से लेके 120 सेक्शन के बीच में, जो कि भाई इसके जो टायर्स हैं वो अब आपको 17 इंच के साथ देखने को मिलेंगे। और भाई ये टायर्स आपको मिलेंगे ट्यूबलेस। बाकी जो है फ्रंट में आपको मिल जाएगी डिस्क 240 mm की, पीछे आपको मिल जाएगा ड्रम 130 mm का। और भाई गाड़ी में जो है आपको ABS और CBS दोनों के ही ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। अब बात करते हैं भाई कि भाई गाड़ी के जो बॉडी पैनल्स हैं वो कैसे रहेंगे भाई। तो गाड़ी में आपको न्यू बॉडी पैनल देखने को मिलेगा भाई। गाड़ी में आपको नए कलर्स, नए ग्राफिक्स, नई आपको मिल जाएगी ब्रांडिंग Honda SP 125 की भाई। कलर्स तो भाई नो डाउट होंडा वाले काफ़ी अच्छा लॉन्च करते रहते हैं भाई। टैंक जो है वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा मस्कुलर भाई। सीट आपको मिल जाएगी स्प्लिट की, और इसके बाद जो होंगे ग्रैब रेल्स वो भी आपको मिल जाएंगे स्प्लिट के। बाकी जो है भाई गाड़ी में आपको मिल जाएगा साइड माउंटेड एग्जॉस्ट। और भाई जो होंडा की sp है इसका भाई जो जनरेशन 2 है वो लॉन्च हो जाएगा आने वाले 3 से 4 महीने के अंदर अंदर। तो भाई आप लोग चाहो तो वेट कर सकते हो। बाकी यार भाई जो वीडियो है लाइक कर देना। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।